नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मेरे ख्याल से अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई लिखाई खूब अच्छे से कर रहे होंगे। प्रयास में होंगे कि सारा कुछ पढ़ जाए, सारा कुछ रिवीजन हो जाए। कई बार ऐसा होता है कि सारा कुछ ना पढ़ जाता है, ना सारा कुछ रिवाइज हो पाता है, लेकिन प्रयास होना चाहिए कि जो पढ़ जाए उसका रिवीजन जरूर हो जाए। घबराना नहीं चाहिए, हंड्रेड परसेंट पढ़ना जरूरी नहीं है, उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप रिवीजन हंड्रेड परसेंट कर लें और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि अपने पेशेंस को बनाए रखें। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपका पेशेंस, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपका अनवरत प्रयास। हम आपके साथ हैं, हम आपके प्रयासों में अपना भी प्रयास करने की कोशिश करते हैं कि उसको जोड़ के आपका सिलेक्शन हो जाए। आज का करंट अफेयर हम डिस्कस करने जा रहे हैं। आज की तारीख है 21 सितंबर, लेकिन उसके पहले हम 20 सितंबर के करंट अफेयर को रिवाइज करेंगे और रिवाइज करने के पश्चात हम अगले आज के करंट अफेयर में चलेंगे और व्याख्या सहित उसको देखेंगे। पहला प्रश्न था, वर्तमान में लोकसभा में महिला सांसदों की संख्या 15% से भी कम है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और महिला विधायकों का सर्वाधिक प्रतिशत छत्तीसगढ़ में है, ये भी सही था। दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। अगला जो प्रश्न है, 18 सितंबर 2023 को पश्चिमी तट पर ऑपरेशन सजग का आयोजन किसके द्वारा किया गया? तो ये आयोजन किया गया है भारतीय तटरक्षक बल के द्वारा। ये ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट था। अगला प्रश्न है, मई में देश को समर्पित, बहुत बढ़िया प्रश्न है ये, मई में देश को समर्पित नवीन संसद भवन में प्रथम सत्र का आयोजन किस तिथि से किया गया, किस तिथि में किया गया? तो ये 19 सितंबर 2023 को किया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली में किस अस्पताल में ट्रांसजेंडर के लिए भारत की पहली समर्पित ओपीडी खोली गई? अभी तक ट्रांसजेंडर के लिए ओपीडी की जब बात आती थी तो इनको इलाज के लिए मौका ही नहीं दिया जाता था, कहीं दिखाने का अवसर ही नहीं दिया जाता था। तो ये डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अस्पताल में, इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, सितंबर, अच्छा एक प्रश्न यहाँ पर छूट रहा है, इसको भी पहले हम देख लेते हैं। ये प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर शहीद कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन हो गया? तो ये है ऊधम सिंह रेलवे स्टेशन। जरा बताइएगा कि ऊधम सिंह रेलवे स्टेशन किस स्टेट में है, कहाँ पर है, ये आपको बताना है। अगला प्रश्न है, 6 सितंबर की बात है, 6 सितंबर 2023, सितंबर 2023 की बात है, 6 सितंबर नहीं, ये 6 नंबर क्वेश्चन है। कई बार देखिए ऐसे कंफ्यूजन भी होते हैं, तो ऐसे कंफ्यूजन से आप थोड़ा सा बचे रहा करिए। सितंबर 2023, ये 6 नहीं है, 6 ये क्वेश्चन संख्या है। अमेरिका और ईरान ने कैदियों की अदला बदली किस देश की मध्यस्थता से हुए समझौते के तहत की? तो ये कतर के मध्यस्थता के कारण ये हो पाया है। कितने कितने सैनिक की अदला बदली हुई है, ये आपको बताना है कमेंट करके। जो पढ़िए उसको रिवाइज जरूर करिए, सफलता का यही सूत्र है, क्योंकि जब आप रिवाइज करते हैं तो आपके दिमाग में चीज़ें लंबे समय तक के लिए बैठ जाती हैं। एक अप्रैल से 16 सितंबर 2023 की अवधि के दौरान भारत का शुद्ध प्रत्यक्ष कर संग्रह 8.65 लाख करोड़ रुपए रहा। ये पिछले वर्ष की इसी अवधि की तुलना में कितना अधिक था? तो तेईस दशमलव पाँच एक प्रतिशत। हम वीकली भी रिवीजन करते हैं, जब वीकली भी रिवीजन आप देख लेते हैं तो आपका एक ही क्वेश्चन, एक ही करंट तीन बार रिवाइज हो जाता है। तीन बार में तो मैंने आपसे बताया ना कि रिश्ते बन जाते हैं, रिश्ते बिगड़ जाते हैं, तो ये करंट की क्या बिसात। तमिलनाडु का होयसला मंदिर भारत का बयालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है, तो ये गलत है क्योंकि ये तमिलनाडु का नहीं है, ये कर्नाटका का है। और हेलेबिडु मंदिर के नाम से भी इसको जाना जाता है, तो दूसरा यहाँ पर सही है, केवल दो सही हो जाएगा। अगला जो सवाल है उसका जवाब दीजिएगा। 9 सितंबर 2023 में सुगम प्लेटफॉर्म बनाने भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण ने किस प्लेटफॉर्म के लिए एक संचालन समिति का गठन किया? तो ये है बीमा सुगम प्लेटफॉर्म। यहाँ पर ये थोड़ा सा क्वेश्चन फॉर्मेट गलत हुआ था, बस ये याद रखिएगा, बीमा सुगम प्लेटफॉर्म। पीडीएफ आपको दो तीन दिन से इसलिए नहीं मिल पाया, मैं आउट ऑफ स्टेशन था, तो वो मिल जाएंगे आपको, कोई दिक्कत नहीं होगी और मैं इकट्ठा दे दूंगा। कोशिश करिए कि आप जब पढ़िए तो उसी समय दिमाग में चीज़ों को बिठा लीजिए, बाद में कुछ हो नहीं पाता है। पीडीएफ कलेक्शन से कुछ होता नहीं है, पीडीएफ इसलिए होता है कि कभी आप सरसरी तौर पे देख सकें उसको। संगीत नाटक अकादमी अमृत पुरस्कार के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें पुरस्कार स्वरूप एक लाख रुपए की नगद राशि दी जाती है और दूसरा है यह पुरस्कार सिर्फ नाटक के क्षेत्र में दिया जाता है। तो दूसरा तो गलत हो जाएगा जहां पे सिर्फ केवल इस तरीके की बातें आए, क्योंकि ये केवल नाटक के क्षेत्र में नहीं दिया जाता, और भी क्षेत्र हैं इसके, तो केवल एक इसका सही हो जाएगा। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आज के Current Affairs को देखते हैं और व्याख्या सहित इसको करने की कोशिश करेंगे। और इस व्याख्या के दौरान हम उन प्रश्नों को भी सम्मिलित करते हैं जो प्रश्न बना है, इसके अलावा जो फैक्ट यहाँ पर दिए होते हैं। उसके पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, जिन लोगों को आरओ का पेपर देना है उनके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है IAS Prep Academy App पर प्रैक्टिस करने की। बहुत ही कम फीस में चार सौ निन्यानवे रुपये में शुरुआती पाँच सौ सीटों के लिए हमने ये फीस रखी है। चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको ये हम सुविधा दे रहे हैं, जिसमें हम आपको इकतालीस टेस्ट दे रहे हैं। इकतालीस टेस्ट, इकतालीस टेस्ट का मतलब ये हुआ इसमें आपके जीएस, Current Affairs और सामान्य हिंदी सबके टेस्ट हैं। कंप्लीट ये पैकेज है जिसमें आपको इधर उधर भटकना नहीं है। जैसे आप पैकेज ढूंढते हैं ना कि एक टूर पैकेज मिल जाए जिसमें पूरा टूर हमारा हो जाए, ऐसे ही ये पेपर का पैकेज आप मान सकते हैं। ऐसी लैंग्वेज इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि ऐसी लैंग्वेज आप समझते हैं। सारा डिटेल इसमें दिया हुआ है। हमारे ये दिए गए नंबर्स पे आप ज्वाइन शक्ति आर ओ आर ओ लिख के भेजिए, आपको डिटेल मिल जाएगा। शेड्यूल पूरा बना है एक एक दिन का, अच्छे से उसको देख लीजिए।
बहुत ही कम पैसा है, पान खा के थूकने वाला जो होता है ना, लोग कहते हैं ना, चाय की दुकान पे खर्च कर देने वाला, दस पंद्रह रुपये आप रोज खर्च कर सकते हैं पढ़ाई के लिए भी। तीन महीने तक आपके रेगुलर टेस्ट लगभग चलेंगे मोटे तौर पे, और दिसंबर में भी एग्जाम होगा तो उसके पहले पूरा हम कर लेंगे। तो इसको ज्वाइन करेंगे तो आपको बहुत ही लाभ होने वाला है। चलिए अब शुरू करते हैं हम आज के करंट अफेयर को। आज के करंट अफेयर का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, इसका जवाब दीजिए। मार्च 2023 में वित्तीय समावेशन सूचकांक पिछले वर्ष मार्च के छप्पन दशमलव चार से सुधरकर कितना हो गया? पिछले वर्ष मार्च में ये छप्पन दशमलव चार था, इस बार मार्च 2023 की अगर हम बात करें तो ये कितना हो गया, ये आपसे पूछा जा रहा है। ये जो वित्तीय समावेशन सूचकांक है, सबसे पहले ये हम जानेंगे कि जारी कौन करता है। देश भर में वित्तीय समावेशन की सीमा को ये दर्शाता है। एफ आई इंडेक्स इसको बोलते हैं, फिनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स के नाम से इसको जाना जाता है, एफ आई इंडेक्स। इसको जारी करता है आरबीआई। दो फैक्ट आप ये ध्यान रखिए। मार्च 2021 में फर्स्ट टाइम इसको जारी किया गया था, 2021 में ये फर्स्ट टाइम तभी जारी किया गया था। और इसमें तीन व्यापक पैरामीटर हैं। एक तो पहुंच है, एक्सेस, पहुंच जिसको आप एक्सेस के नाम से जानते हैं, एक पैरामीटर ये है। दूसरा इसमें है उपयोग और तीसरा है गुणवत्ता। ये तीन पैरामीटर हैं और इसमें सबसे ज़्यादा जो वेटेज दिया जाता है ये उपयोग को दिया जाता है 45%, पहुंच को 35% और ये आपका हो गया 80 और 20% गुणवत्ता को। इसके आधार पर ये निकाला जाता है। अभी 60.1 बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। ये सूचकांक सुधर कर कितना हो गया है, 60.1। ठीक है, तो इतना आपको ध्यान में रखना है। पूरे देश की बात इसमें की जाती है और वित्तीय समावेशन की गहनता को दर्शाता है। कभी आपसे पूछ लिया जाए क्या दिखाता है, तो गहनता को ये दर्शाता है। अगला सवाल, उत्तर देने का प्रयास करिए। झींगा फसल बीमा योजना के संदर्भ में सत्य कथन आपको बताना है। आप लोगों ने कहा कि व्याख्या हम बढ़ाएं, सेशन लंबा हो रहा है, लेकिन आप लोग अगर चाहते हैं तो हमको डिस्कस करने में कोई दिक्कत नहीं है। यह योजना कृषि बीमा कंपनी के द्वारा विकसित की गई है। और दूसरा है, भारत दुनिया का पहला सबसे बड़ा झींगा उत्पादक है। झींगा फसल बीमा योजना किसके द्वारा विकसित है? तो कृषि बीमा कंपनी के द्वारा, ये सही है। लेकिन भारत पूरी दुनिया में झींगा का द्वितीय, दूसरा सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। तो झींगा मछली होती है, मछली की एक प्रजाति आप कह सकते हैं, मछली वर्ग में इसको मछली की तरह मानते हैं झींगा को। तो खाने में लोग इसका उपयोग करते हैं। तो पहला इसमें सही है, दूसरा यहाँ पर गलत है। और गुजरात में झींगा पालन खूब ज़्यादा होता है। और झींगा फसल बीमा योजना जो है, अगर उसमें नुकसान हो जाता है तो उसको कवर करती है। प्रारंभिक चरण से, यानी कि जहां से झींगा का उत्पादन जब बीज डाला जाता है वहां से लेके 130 दिनों तक बीमा कवर दिया जाता है।
टाइगर झींगा, व्हाइट लेग झींगा, स्कैम्पी झींगा, ये सब इसमें कवर होते हैं। ठीक है, अगला जो सवाल है उसका उत्तर आप दीजिए। 20 सितंबर को एशिया प्रशांत क्षेत्र के राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थानों के सम्मेलन का उद्घाटन निम्नलिखित में से किसने किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये हो जाता है। एशिया प्रशांत क्षेत्र के राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थानों का सम्मेलन हो रहा था और उसका जो उद्घाटन किया है वो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने किया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने ये किया है। और ये जो है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग भारत, राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थानों के एशिया प्रशांत फोरम के सहयोग से इस सम्मेलन का आयोजन कर रहा है। भारत कर रहा है, सहयोग दे रहा है राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थान का एशिया प्रशांत फोरम। तो एशिया प्रशांत फोरम के मदद से ये यहाँ पर सम्मेलन हो रहा है भारत में। तो द्रौपदी मुर्मू जी ने इसका क्या किया, उद्घाटन किया। ठीक है, बस इतना आपको ध्यान में रखना है, बाकी कुछ नहीं इसमें। कहाँ पर किया गया अगर स्थान पूछ ले तो न्यू दिल्ली में किया गया। कहाँ पे? न्यू दिल्ली में किया गया है। अगले सवाल का जवाब दीजिए। अगला सवाल है, पुराने संसद भवन का नाम भारत का संसद भवन रखने का प्रस्ताव रखा गया है और नए संसद भवन का नाम संविधान सदन रखने ये निश्चित हुआ है कि संविधान सदन इसका नाम रखा जाएगा। पीएम मोदी ने अभी ये घोषणा की है, 19 सितंबर को संसद की जब कार्रवाई हुई तो नए भवन में काम चालू हो गया, यानी कि नए भवन में अब वहाँ पे सदन बैठने लगी, वहाँ पर <clears throat> मीटिंग्स होने लगी, सत्र चलने लगे, सेशंस चलने लगे। तो पुराने संसद भवन के नाम की घोषणा इन्होंने की कि इसका नाम हम संविधान सदन या संविधान भवन करेंगे। तो ये यहाँ पर होना चाहिए ओल्ड वाले का, पुराने वाले का। और यहाँ पर ये जो भारत का संसद भवन रखने की बात की गई है तो ये नए वाले के रखने की बात की गई है। तो ये उल्टा लिखा हुआ है, ये क्रॉस उल्टा लिखा हुआ है, तो गलत तो यहाँ पर दोनों हो जाएंगे। ब्रिटिश आर्किटेक्चर एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर, तो लुटियंस का नाम सबको पता है, एक नाम यहाँ पर और जोड़ लीजिए, Herbert Baker. Herbert Baker, Lutyens और हर्बर्ट बेकर ने पुराने संसद भवन का डिजाइन तैयार किया था। 1921 की बात है, 1921 से लेकर 1927 के बीच में इसका निर्माण किया गया था। भारत के संविधान के पारित होने जैसे महत्वपूर्ण ऐतिहासिक कार्य यही हुए हैं, तो इसी कारण से इसको संविधान सदन का नाम भी दिया गया है। यहीं पर ये भारत का संविधान समझ लीजिए कि बैठ के यहीं पर लिखा गया। इस तरीके की घटनाएं जहां पर हुई हों वो बिल्डिंग कितनी महान है। नौसेना नवाचार और स्वदेशीकरण सेमिनार स्वावलंबन 2023 का आयोजन स्थल क्या है? बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। भारतीय नौसेना का नौसेना नवाचार और स्वदेशीकरण सेमिनार ये अभी अक्टूबर में आयोजित होगा। तो ये कहाँ पर आयोजित हो रहा है यही पूछा जा रहा है। तो इसका जो आयोजन हो रहा है वो दिल्ली में हो रहा है, नई दिल्ली।
नई दिल्ली में इसका आयोजन किया जा रहा है। यहाँ पे तो खैर शहर की बात की गई है तो दिल्ली केवल नहीं होगा, नई दिल्ली इसको लिखिएगा। नई दिल्ली, नई दिल्ली और दिल्ली में क्या अंतर है, ये हमको कमेंट करके आप बताइएगा। और चार से पाँच अक्टूबर के बीच इसका आयोजन होना है। स्वावलंबन 2023 के दौरान स्वदेशीकरण पर जोर दिया जाएगा, नवाचार इनोवेशन पे जोर दिया जाएगा। ठीक है, स्वावलंबन का पहला जो संस्करण है वो 2022 में लॉन्च किया गया था। प्रधानमंत्री ने इसको स्पिरिट चैलेंजेस कहा था। क्या कहा था? Spirit challenges, challenges, spirit challenges इसको कहा था। ठीक है, अगला जो सवाल है ब्रह्मोस मिसाइल के संदर्भ में ये सवाल है, जवाब दीजिए। ब्रह्मोस मिसाइल का विनिर्माण लखनऊ में किया जाएगा। अभी जो हमारे रक्षा मंत्री हैं श्री राजनाथ सिंह जी, तो राजनाथ सिंह जी एक तो लखनऊ से बिलोंग करते हैं, लखनऊ से सांसद भी हैं, तो ब्रह्मोस मिसाइल का विनिर्माण लखनऊ में किया जाएगा। ऐसे ही कनेक्ट करके आप याद कर लीजिए, ये बात बिल्कुल सही है। ब्रह्मोस मिसाइल का नाम भारत की ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मस्कोवा नदी के संयुक्त अक्षरों से इसका नाम रखा गया है और ये रूस की पी एट हंड्रेड ओंकिस क्रूज मिसाइल की प्रौद्योगिकी पर आधारित है। रूस की पी एट हंड्रेड ओंकिस क्रूज मिसाइल प्रौद्योगिकी, इस पर यह आधारित है। ये तीन स्टेटमेंट दिए हैं और ये तीनों के तीनों सही है। ये फैक्ट आपके लिए बिल्कुल नया है। ओंकिस क्रूज मिसाइल प्रौद्योगिकी पूछा जा सकता है, ओंकिस क्रूज मिसाइल प्रौद्योगिकी कहाँ की है, तो आप तुरंत बता देंगे कि ये रसिया की है। ठीक है, नाम तो आप ये जानते हैं, कई बार प्रश्न पूछा गया है। और डीआरडीओ ने, यानी कि defence research and development organisation, इसने अभी रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन हिंदी में कहते हैं, तो इसने अभी प्रयोगशाला का कार्य जल्दी ही पूरा करने की बात कही है और लखनऊ में विनिर्माण तेजी से होने लगेगा। तो ये ध्यान रखिएगा। और भारत रूस का ये संयुक्त उपक्रम है, कभी आपसे पूछ लिया जाए। दागो और भूल जाओ, फायर एंड फॉरगेट, इस प्रिंसिपल पर यह आधारित है, इस सिद्धांत पर यह काम करती है। लॉन्च करने के लिए किसी मार्गदर्शन, किसी गाइडेंस की आवश्यकता इसको नहीं पड़ती है। अगला सवाल, स्याह घोष के संबंध में सत्य कथन कीजिए। स्याह घोष नाम जो है ये तुर्की शब्द काराकुलक से लिया गया है, जिसका अर्थ है काले कान। ये चर्चा में रहा है, इसलिए आपसे ये पूछा जा सकता है। वास्तव में स्याहघोष जो होता है वो एक निशाचर होता है। निशाचर मतलब रात्रि में जो चलने वाले जानवर होते हैं, निशाचर जानवर है, रात का जानवर है।
और वैसे निशाचर हमारे यहाँ कहते हैं ना, निशाचर हो पूरे, तो निशाचर हो कहते हैं तो निशाचर का मतलब कोई बहुत बुरा शब्द वैसे नहीं है। जो रात्रिचर, अब सब तो रात्रिचर हो गए हैं। रात्रिचर पूरी रात लोग पढ़ते हैं, दिन भर सोते हैं। खैर ये बीमारी का कारण भी बन सकता है, लेकिन ठीक है, कुछ दिन पढ़ के अगर सिलेक्शन ऐसे हो जाता है तो बाद में इलाज उलाज करा लीजिएगा। अच्छा रह के भी क्या करेंगे अगर कुछ नहीं कर पाएंगे। बहुत लोग यही रात दिन कहते रहते हैं कि स्वस्थ रहो, मस्त रहो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो। अरे काहे का घंटा मस्त रहो, जेब में भूजी कौड़ी नहीं रहेगी, है ना, मतलब भूजी कौड़ी नहीं, फूटी कौड़ी, और भूजा भांग बोलते हैं नहीं रहेगा। तो जेब में अगर आपकी फूटी कौड़ी नहीं रहेगी और कुछ नहीं रहेगा तो ऐसा मस्त रहने का कोई मतलब नहीं है। स्वस्थ रहो ठीक है, लेकिन थोड़ा मेहनत करके सिलेक्शन वेलेक्शन ले लो, कुछ कर लो जो भी आपको करना है। भारत में ये कुछ हिस्सों में, जैसे राजस्थान, कच्छ, मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में ये मिलते हैं। और 1972 में अनुसूची एक में इसको वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के तहत शामिल किया गया था। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और फिरोज शाह तुगलक और अकबर जैसे सम्राटों को शिकार के लिए इस जानवर का उपयोग करने का बड़ा शौक था, यानी कि इसको मारते थे, उपयोग क्या करते थे, मारते थे इसको, ठीक है। आप देखेंगे अनवर ए सुहेली, तूतीनामा, खमसाए निजामी और शाहनामा, इन सब में इसका आपको संदर्भ मिल जाएगा, इसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। अगला जो सवाल है, हाल ही में एयर इंडिया ने कितने एयरपोर्ट पर प्रोजेक्ट अभिनंदन, है ना, शुरू किया है? कितने पर शुरू किया है? प्रोजेक्ट अभिनंदन की शुरुआत की है, तो ये कितने एयरपोर्ट्स पे की गई है? संख्या आपसे पूछी जा रही है। एयर इंडिया किसकी है? टाटा की। अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए तो आप लिखिए टाटा, ये मत बोल दीजिएगा टाटा बाय बाय हमको नहीं पता, ऐसा नहीं। टाटा की एयर इंडिया है, एयर इंडिया टाटा ग्रुप का स्वामित्व वाली कंपनी है। प्रोजेक्ट अभिनंदन इसने शुरू किया है हवाई अड्डे को बेहतर बनाने के लिए, एक बेहतरीन अनुभव हो आपको, गुड एक्सपीरियंस के लिए, ठीक है, यात्रियों को ऑन ग्राउंड अच्छा एक्सपीरियंस हो। तो सिक्सटीन, ये सोलह प्रमुख हवाई अड्डे हैं भारतीय, जिन पर ये एयर इंडिया ने क्या किया है, प्रशिक्षित सेवा आश्वासन अधिकारियों को तैनात किया है, ठीक है। इसमें लखनऊ भी शामिल है, वाराणसी भी शामिल है, बाकी बड़े-बड़े जितने दिल्ली, मुंबई, गो, गोवा और अहमदाबाद, बेंगलुरु, जहाँ पर ज़्यादा लोग आते जाते हैं। बड़े का सेंस क्या है, जहाँ पर ज़्यादा परिवहन होता है। तो सोलह इसमें प्रमुख भारतीय हवाई अड्डों का चयन किया गया है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले सवाल पर हम चलते हैं। भारत सरकार ने 19 सितंबर 2023 को किस देश के राजनयिक को निष्कासित कर दिया? स्पीड आप बढ़ा के इसको देख सकते हैं, परेशान मत होइएगा। स्पीड उतनी ही सही होती है जहां तक अपना कंट्रोल हो, ज़्यादा स्पीड जोखिम भरी होती है, तो कहीं पर भी आप स्पीड का ध्यान रखें। भारत सरकार ने 19 सितंबर 2023 को किस देश के राजनयिक को निष्कासित किया? अभी एक भारतीय अधिकारी को कनाडा सरकार के द्वारा निष्कासित किया गया था। तो भारत और कनाडा का जो द्विपक्षीय संबंध है वो गड़बड़ा गया। तो अभी खालिस्तानी नेता हरदीप सिंह निज्जर की मौत से संभावित संबंध के कारण कनाडा सरकार ने एक भारतीय अधिकारी को कनाडा छोड़ देने को कहा था। मामला था हरदीप सिंह निज्जर की मौत का। तो भारत सरकार ने भी भारत स्थित एक वरिष्ठ कनाडाई राजनयिक को कहा कि जाओ भैया, तुम्हारी भी छुट्टी है। जब हमारे वाले की छुट्टी है तो तुम्हारी भैया तुम यहाँ कहाँ बैठे हो, तुम्हारी भी छुट्टी है, किसको यहाँ से निकलो, खत्म, खल्लास, ठीक है। तो निज्जर जो है वो खालिस्तान टाइगर फोर्स के प्रमुख थे, अभी मार दिए गए हैं हरदीप सिंह निज्जर। कभी पूछा जाए तो खालिस्तान टाइगर, ये याद रखिएगा, खालिस्तान टाइगर फोर्स, है ना। तो बदनाम हुए तो क्या होगे, नाम तो होगा। बदनाम हुए तो क्या हो गया, नाम तो होगा। तो वही वाली स्थिति इन लोगों की है, ये गड़बड़ काम करके भी अपना नाम कमा लेते हैं। तो बदनाम हुए तो क्या होगा, नाम तो होगा, तो वही नाम हो गया इनका। अगला जो प्रश्न है वो अंतिम प्रश्न है, digital quality of life index सर्वेक्षण में भारत का स्थान क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 121 देशों का ये जो रैंकिंग, ये सर्वेक्षण जो है 121 देशों का जारी किया गया है और भारत ने सात पायदान की इसमें छलांग लगाई है। भारत की जो रैंकिंग है वो सात पायदान की इसने छलांग लगाई है। और ये जो सर्वेक्षण है ये सर्फ सार्क एक साइबर सुरक्षा फर्म है जिसका नाम है सर्फ सार्क। सर्फ सार्क, सर्फ सार्क। तो सर्फ सार्क एक साइबर सुरक्षा फर्म है, उसने ये रैंकिंग जारी की है। इंटरनेट गुणवत्ता, इंटरनेट सामर्थ्य, ई बुनियादी ढांचा, ई सरकार, है ना, ई सुरक्षा, इन सब पर ये आधारित है, पांच कारकों पर आधारित है, है ना। और डिजिटल क्वालिटी, डिजिटल क्वालिटी है तो सब में ई लगा हुआ है, ये ध्यान रखिएगा। इंटरनेट, इंटरनेट सामर्थ्य, इंटरनेट गुणवत्ता, इंटरनेट सामर्थ्य, ई बुनियादी ढांचा, ई सरकार और ई सुरक्षा। तो भारत की रैंक में सुधार हुआ है, सुधार होने के बाद में ये रैंक बावनवीं हो गई है। सात का सुधार हुआ है, पहले सात और पीछे थी तो बावनवीं हो गई है। और इंटरनेट गुणवत्ता के मामले में 121 देशों में जो भारत है वो इतने नंबर पे है, बस आप ये जानिए digital quality of life index में, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तो ये आपको कैसा लगा जरूर बताएं। जाते जाते लाइक का बटन दबा के जाएं, अच्छा लगा तो लोगों तक पहुंचा दें। और शक्तिमान बनने के लिए शक्ति आर ओ आर ओ 2023 का जो प्रीलिम्स है उस टेस्ट सीरीज को आप मेरे हिसाब से अवश्य ज्वाइन करें। पैसे तो इसमें बहुत कम है, है ना। और हमने अभी शुरुआती 500 सीट्स के लिए ये सुविधा आपको दे दी है कि 5000 सीटें, सॉरी 5000 नहीं, 500, 500, पाँच सौ, पाँच सौ सीटें जब तक नहीं पूरी हो जाती हैं, कैंडिडेट्स जब तक रजिस्टर्ड नहीं हो जाते हैं, तब तक ये चार सौ निन्यानवे के रहेंगे। अब ये कब होते हैं मुझे नहीं पता। आप लोग इसको चाहते हैं तो ज्वाइन कर लें, एक तारीख से टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। शेड्यूल मंगा लें हमसे, इन दोनों नंबरों किसी पे आप मैसेज करके शेड्यूल मंगा लें और शेड्यूल मिल जाएगा, आप देखेंगे, पढ़ना चालू कर दीजिए और एक तारीख से टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। Thank you, thank you so much.